इधर ध्यान सर। चलिए बच्चों अब शुरू करेंगे बेटा। हाँ ओके। अच्छा सुनो, अभी आप लोग जो यहाँ क्लास में बैठे हो और जो online lecture देख रहे हो बेटा, सर आपके पास भी क्वेश्चनर बुक नहीं है बेटा, ठीक है? तो सर कोई बात नहीं, मैं यहां पर क्वेश्चंस की पीडीएफ ओपन कर रहा हूं बेटा, ठीक है? आपको क्वेश्चन यहां देखना है बेटा एंड साथ साथ में सोल्व करना है मेरे साथ बच्चों, ठीक है सर? चलेगा। अब अच्छा, अभी अपना चैप्टर नंबर वन लास्ट में पढ़ेंगे बेटा हम लोग, ठीक है? चैप्टर टू से शुरू किया बेटा हमने, हाँ है ना भाई? ठीक, ओके। चलिए सर, अरे स्टार्ट करूंगा लेक्चर। ओके सर, चलिए मालिक, गुड मॉर्निंग। यस मालिक। Sir I hope GST, sir levy of GST and supply, section number seven supply वाला, सेक्शन नंबर एट कंपोजिट और मिक्स सप्लाई वाला, और section number nine levy of GST, charge of GST वाला। आई होप समझ में आया बेटा आपको, क्लियर? और शिद्दत के साथ रिवीजन भी आपका हो गया मोहब्बत के साथ बच्चों। आइए सर क्वेश्चंस भी देख लेते हैं हम इसके कि सर किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं एंड सर किस तरह से मैंने आपको क्वेश्चनर बुक दे रखी है सर, सो that आपका कॉन्फिडेंस जो बना हुआ है बेटा उसको चार चांद लग जाए बेटा, क्लियर? अच्छा सुनो सर, ध्यान देना, चढ़ती शराब से नहीं चढ़ती माहौल से है। <clears throat> सरकार इधर ध्यान, इधर ध्यान भाइयों, इधर इधर, ओ मालिक, ओ सरकार, ध्यान इधर। सर सबसे पहली बात, सबसे पहली बात ये आप जिंदगी में ध्यान रखना बेटा, क्वेश्चन के बेस पे पढ़ाई नहीं होती है, पढ़ाई के बेस पे क्वेश्चंस होते हैं। अरे क्लियर सर? जरूरी नहीं है कि हर लो लाइन जो आपने पढ़ी उसका क्वेश्चन हो बेटा, पर यह जरूर है सर कि सर अगर आपने सारे लाइंस पढ़े हैं, सारे कॉन्सेप्ट पढ़े हैं बेटा, तो क्वेश्चन कोई भी आ जाए, कैसा भी आ जाए, वी डोंट केयर। अब ये क्वेश्चनर बुक में क्या कवर है, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं बच्चों कि ये क्या कवर करता है, ये क्वेश्चनर में हम क्या पढ़ने वाले बच्चे। सर सबसे पहली बात सर, इंस्टीट्यूट, आईसीएआई के सारे question of the study materials are covered here बेटा। मतलब जितने भी आपके आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस है, every question is covered here sequence wise. हाँ है ना भाई, सारे क्वेश्चंस में कवर है। प्लस सर मैंने, मैंने वैसे शायद बोला भी शायद आपको ये बात, ठीक है, पर फिर भी बता देता हूँ हमको। फिर मैंने सेकंड पार्ट देखा आपको सेक्शन में भी एडिशनल क्वेश्चन बताया कौन से बेटा ये आज तक from May 18 was the first exam of the GST बेटा। <coughs> जुलाई 17 में जीएसटी आया बेटा, मई 18 was the first exam for GST for ICAI बेटा, ठीक है। मई 18 से लेके आज तक जितना इंस्टीट्यूट ने आरटीपी इश्यू किए, जितने मॉक टेस्ट पेपर इश्यू किए, आज तक जितने एग्जाम हुए, उन सब के क्वेश्चंस के आंसर भी यहां आपको मिलेंगे, वो भी as per current amended law. Clear, समझे मेरी बात? सारे आंसर को मैंने अमेंड किया as per current applicable law बच्चा। हो सकता है 2018 में लॉ कुछ और था, अभी अमेंडमेंट होके कुछ और है बच्चा, तो उस अकॉर्डिंग आपको आंसर मिलेंगे, कोई चिंता वाली बात नहीं है। प्लस सर लास्ट में इस चैप्टर के एंड में मैंने आपकी प्रैक्टिस के लिए कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी दे रखे बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर? सर इंस्टीट्यूट के जितने भी एमसीक्यूज है वो सब भी इसमें कवर है, मतलब इसको कर रहा तो लाइफ झिंगा लाला। अब मैंने आपको ये बात इसलिए बताई बच्चों कि you can completely and blindly rely on this questionnaire for your examination purpose बच्चों। इसके अलावा आपको कुछ और देखने की जरूरत नहीं है एग्जाम्स के लिए बेटा, ठीक है। आइए बच्चों सर शुरू करते हैं हम। और ये ऐसा इस चैप्टर में नहीं, सारे चैप्टर में ऐसे ही किया मैंने। ओके सर ध्यान देना बेटा, ये रहा लेवी ऑफ जीएसटी। सर सबसे पहला क्वेश्चन, आप क्वेश्चन पढ़ेंगे, आंसर नहीं देखना बेटा आपको। ओके मालिक, सर ध्यान देना बेटा। क्या बेटा क्या बोल रहे हो? क्या आंसर दिख रहा है तो दिखेगा ही ना बेटा यार, आप मत देखो ना यार। क्लियर? बहुत सारी चीजें होती है जो दिखती है बेटा, देखना नहीं चाहिए बेटा उसको। सर ध्यान दो सर, ऐसे ही स्टडी मटेरियल क्वेश्चन बेटा। सबसे पहला सर मेघराज एंड कंपनी दिख रहा है पर पढ़ो मत ना बेटा उसको आप। क्लियर सर ध्यान देना बेटा, Meghraj and company wishes to commence the business of supplying readymade garments within Punjab. Sir Punjab के अंदर ये रेडीमेड गारमेंट्स बेचने का बिजनेस शुरू करना चाहता है बेटा। And in the neighbouring state of Delhi also and Haryana also बच्चा। मतलब पंजाब में तो वो गुड्स बेचेगा बेचेगा, साथ में दिल्ली और हरियाणा में भी बेचेगा बेटा। Kindly state as to what is the taxable event GST and leviability of CGST, SGST और UTGST and IGST on the same. मतलब आप बताओ सर, सबसे पहली बात तो GST लेवी कब होता है? What is the taxable event? <clears throat> Sir supply of goods, इस केस में रेडीमेड गारमेंट है बेटा, तो supply of goods of readymade, मतलब readymade garment is a taxable event बेटा, हाँ है ना भाई? तो taxable event under GST supply of goods और सर्विस और बोथ बेटा, हाँ है ना भाई? आप मुझे बताओ यहाँ पे सर सीजीएसटी लगेगा, एसजीएसटी लगेगा कि आईजीएसटी लगेगा, क्या लगेगा बच्चा? <clears throat> जब पंजाब में बेचेगा तो it is intra state supply, इस पे क्या लगेगा? सीजीएसटी एंड एसजीएसटी। और जब दिल्ली या हरियाणा बेचेगा पंजाब से, it is inter state supply, इसलिए क्या लगेगा बच्चे? आईजीएसटी। पक्का, ठीक है। अच्छा ये तो केवल एक सिंगल लाइन क्वेश्चन था बेटा, मैं कुछ क्वेश्चन के आंसर आपको लिखूंगा बेटा अभी, ठीक है, क्लियर? जो अच्छे क्वेश्चन होंगे ना बेटा उसके आंसर हम लिखेंगे, सो that अपने को पता भी पड़ेगा कि एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन आता है और किस तरह से हमको आंसर लिखना है बेटा। ओके चलिए सर। अच्छा सुनो, दामोदर प्राइवेट लिमिटेड बेटा, अच्छा सुनो, इसका आंसर दिख रहा था पर आपने पढ़ा तो नहीं बेटा वैसे, ठीक है बेटा, ओके है ना, यस, ये चीज भी आपको सीखनी बेटा। हाँ बेटा, अच्छा यूटीजीएसटी क्या होता है बच्चा? वेरी गुड सर। अगर, अगर यही मान लो मैं दादरा एंड नागर हवेली में होता बच्चा, क्या होता बेटा मैं दादरा एंड नागर हवेली में, और मैं गुड्स दादरा से दादरा एंड नागर हवेली से दादरा एंड नागर हवेली ही बेच रहा होता बेटा, तो ऐसे केस में क्या लगता है बेटा? सीजीएसटी प्लस यूटीजीएसटी लगता है उस केस में बेटा। क्लियर? चंडीगढ़ हो गया बेटा, हाँ है ना, चंडीगढ़ से चंडीगढ़ में बेच रहा था वो सीजीएसटी प्लस यूटीजीएसटी लगता है बच्चा उस केस में। और यही स्टेट में गुड्स बेच रहा हूं मैं तो सी, सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी लगता है बेटा। ओके, और यही अगर इंटरस्टेट होगा तो हमेशा ही क्या लगेगा बच्चा? आईजीएसटी। शायद मेरी बात समझ में आगे बच्चा आपको, ठीक है, गुड, ठीक है। अच्छा आपको कहीं भी डाउट लगे ना बेटा आप मेरे से पूछिएगा ना, अल्टीमेटली क्लास किसके लिए, आपके लिए बेटा ये। सर दामोदर प्राइवेट लिमिटेड नाम सुना आपने कभी बेटा? नहीं सुनो बेटा, दामोदर प्राइवेट लिमिटेड अब सुना बेटा आपने? गुड बेटा, very good. Sir registered in Delhi बेटा, दिल्ली का नाम सुना आपने बेटा? गुड, कब सुना बेटा? अभी नहीं, लास्ट क्वेश्चन था ना बेटा दिल्ली बेटा, क्लियर, तब सुना होगा बेटा आपने, है ना? और उससे पहले कभी दिल्ली नाम सुना, सुना बेटा आपने? इसे वो बोलते बेटा फ्लर्ट करना बेटा, क्लियर, झूठ बोल रहे बेटा आप लोग। सर दिल्ली मैंने क्लास में भी एग्जाम्पल लिया था बेटा, हाँ है ना। फिर ध्यान दो सर, दामोदर प्राइवेट लिमिटेड मतलब आप बेटा क्या है, अगर ढंग से आवाज नहीं की ना बेटा तो मेरा ऐसा पकाना चालू हो जाता है बच्चा, ठीक है। तो सर इसलिए आपकी चॉइस है क्या करना बेटा, आवाज ढंग से आनी चाहिए बेटा, नहीं तो नहीं तो मैं पकाता हूं sir. <laughs> Sir Damodar private limited registered in Delhi has transferred, has transferred some goods to its branch registered in West Bengal. एक मिनट ये कहा है? दिल्ली। अपनी ब्रांच में गुड्स भेजा है कहां बेटा? वेस्ट बंगाल। मैं आगे पढ़ूंगा क्वेश्चन, पर मैं जो बताऊं यहां पढ़ने तक आपके दिमाग में क्या आ गया बच्चा? क्या आ गया बच्चे? डिस्टिंक्ट पर्सन और ये सप्लाई के स्कोप में आएगा और आईजीएसटी लगेगा बेटा। हाँ है ना भाई? देख पढ़ते पढ़ते आंसर आ गया बेटा दिमाग में। यस, अब देखते क्वेश्चन हो सकता कुछ और हो बेटा, पढ़ते हैं हम बेटा, पर हाँ मैंने क्या बोला बेटा, मेरी गारंटी है, मैंने बोला था आपसे सर क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते दिमाग में चलेगा आंसर बेटा आपके। हाँ है ना सर? पर पढ़ो, अभी हमने क्वेश्चन पूरा पढ़ा नहीं बेटा, पूछना क्या है देखते बेटा। सर दामोदर ने क्या किया बेटा, दिल्ली से अपनी गुड्स ब्रांच ट्रांसफर करी कहां बेटा? वेस्ट बंगाल में बेटा, so that goods can be sold from the branch बेटा, सो दैट ब्रांच वहां से गुड्स कस्टमर को बेच पाए बेटा। The goods have been transferred without any consideration, कोई फर्क नहीं पड़ता। द कंपनी बिलीव्स दैट, इसको विश्वास है जो टूट जाता है कई बार बच्चा, that the transaction undertaken by it does not qualify as supply as no consideration is involved. आप मुझे बताओ, ascertain whether the transfer of goods by Damodar Private Limited to its branch officer does it qualify as supply? आवाज नहीं आ रही ओए? यस। तो अब मुझे बताओ हम आंसर कैसे लिखेंगे बेटा? एक काम करो सर, आप लिखो, लिखो इसको आंसर छोड़ो बेटा, बुक में क्या लिख कर छोड़ो बेटा, आप लिखो, पता तो पड़े कैसे लिखते एग्जाम में आंसर बेटा। अच्छा एक मिनट सर, ये क्वेश्चन जो देखा ना बेटा आपने, इसको बोलते हैं प्रैक्टिकल ओरिएंटेड क्वेश्चन, इसको बोलते हैं case study based question. Sir समझे सर, प्रैक्टिकल ओरिएंटेड मतलब ये नहीं है कि सर आपको जीएसटी का पोर्टल खोल देंगे बेटा और बताओ कैसे सप्लाई होगा। अरे वैसे थोड़ा होता सप्लाई बेटा, इन्हीं को बोलते हैं केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, इनको बोलते हैं प्रैक्टिकल ओरिएंटेड क्वेश्चन बच्चा। ठीक है, लिखिए आंसर बच्चों, लिखो बच्चों आंसर। <clears throat> प्रांजल और जो भी बेटा online बैठे बेटा, मैं लेक्चर खत्म होते ही आपको इस चैप्टर का पीडीएफ भी आपके टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगा बच्चों। पर अभी क्या मेरे पास है नहीं बेटा, ऑफिस से मंगाना पड़ेगा बेटा मेरे को। ओके, अभी अभी पीडीएफ देखिए और आंसर देखिए बेटा। सर लिखो <clears throat> answer of question number 2, chapter number 2। हम्म, मैं बोलूं आंसर, आप लिखेंगे। चलिए इधर जाए। पहली बात तो क्वेश्चन क्या बेटा, क्वेश्चन क्या वापस याद करो बेटा कि सर दिल्ली ब्रांच से आपने वेस्ट बंगाल ब्रांच में कोई गुड्स ट्रांसफर किया है तो वो सप्लाई के स्कोप में आता कि नहीं आता है, since it is without consideration बच्चा। हाँ है ना भाई, क्लियर? तो सुनो इधर ध्यान दो, पहले समझो बेटा, कभी भी आंसर अगर आप लिखते हो एग्जाम में बेटा तो वो तीन पार्ट में आंसर होना चाहिए बच्चा। कितने पार्ट में बच्चा? तीन। फर्स्ट, भले ही प्रोविजन लिख दो या भले ही फैक्ट ऑफ द केस लिख दो बच्चा आप, या प्रोविजन लिख दो, एप्लीकेबल प्रोविजन बच्चा, ठीक है, fact of the case and आपका आंसर, हाँ है ना भाई, क्लियर। और आप जो प्रोविजन लिखेंगे वो आपकी लैंग्वेज में लिखो, बुक की लैंग्वेज जरूरत नहीं है। क्लियर सर? आपको फर्स्ट पैराग्राफ क्या लिखना है बेटा? एप्लीकेबल प्रोविजन पर लिखना है बेटा। किसने बताया आपको ये सब? दर्शन सर ने, ठीक है सर, चलेगा सर। लिखिए, लिखिए first para applicable provisions as per. अच्छा, अब मैं आपको सेक्शन नंबर लिखवा रहा हूं बेटा, आपको याद नहीं है एग्जाम के लिए, चलेगा बेटा वो भी, ठीक है, सेक्शन नंबर याद नहीं होंगे चल जाएगा बच्चा आपको। सर वैसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेक्शन नंबर, बड़े बड़े सेक्शन नंबर तो मैं इतनी बार आपको रिवाइज करा दूंगा कि आपको वैसे भी याद हो जाएंगे at the end of the lecture बच्चा, ठीक है, पर फिर भी नहीं होंगे तो लोड लेने की जरूरत नहीं है सर। ध्यान देना बच्चा, as per section number 7 subsection 1 clause C, 7 1 C कुल मिला के, read with, read with para 2, read with para 2 of schedule 3, uh, sorry schedule 1, para 2 of schedule 1 of the CGST Act, of the CGST Act 2017, comma, supply of goods by a person, supply of goods by a person to his distinct person, to his distinct person in the course or furtherance of business, in the course or furtherance of business is treated as, is treated as supply, is treated as supply although, although it is without consideration, <clears throat> although it is without consideration, full stop. ठीक है, सुनो, आपकी लैंग्वेज में आपने आंसर लिख दिया बेटा, ये वाला, ये था एप्लीकेबल प्रोविजन बच्चा। आपको वापस देखना बेटा, ये प्रोविजन मैंने बोला तो आपको याद आया बच्चा, आ गया याद बच्चा आपको? ठीक है सर। सर अब लिखिए क्या, fact of the case, second para लिखिए बेटा, fact of the case, facts लिखिएगा, facts of the case.
Facts of the case. ठीक है, डैश करके लिखिए बेटा नेक्स्ट लाइन में। Sir in this case Damodar private limited is registered under GST, is registered under GST in the state of Delhi as well as in West Bengal. Damodar Private Limited is registered under GST in the state of Delhi and West Bengal. Clear? लिखा आपने? Therefore, therefore both the branches are, both the branches are distinct persons. Both the branches are distinct persons. ठीक है, फुल स्टॉप। ठीक है, क्लियर। दोनों ब्रांच रजिस्टर्ड है, इसलिए दोनों ब्रांच क्या दोनों आपस में डिस्टिंक्ट पर्सन। ठीक है, एक मिनट अभी लिखना मत बेटा। अब सिंस देखो अपन ने फर्स्ट पैराग्राफ में क्या लिख दिया बच्चा, एप्लीकेबल प्रोविजन क्या है बच्चा, ठीक है, फिर फैक्ट लिख दिया बच्चा अपन ने। अच्छा, एप्लीकेबल प्रोविजन में हमने लिख दिया कि डिस्टिंक्ट पर्सन को अगर आपने सप्लाई किया है गुड्स को विदाउट कंसिडरेशन बेटा, क्लियर सर, तो भी क्या होता है बच्चा, सप्लाई होता है, हाँ है ना भाई। और ये दोनों क्या है बेटा, डिस्टिंक्ट पर्सन है, ये हमने लिख दिया बेटा। अब लिखिए आंसर कंक्लूजन बच्चा, कंक्लूजन आंसर लिख दो, कंक्लूजन लिख दो, कंक्लूजन लिखो ज्यादा बढ़िया है बेटा वर्ड में। Clear sir. Since Damodar private limited has supplied goods from Delhi office to its distinct person, to its distinct person in West Bengal, comma, therefore, therefore this transaction will be, this transaction will be covered under the scope of, will be covered under the scope of inverted comma में लिखना supply, will be covered under supply, will be covered under supply, although <coughs> although it is without consideration, although it is without consideration, and IGST will be charged. बस इतना लिख दो बेटा, IGST, क्योंकि दिल्ली से वेस्ट बंगाल गया ना बेटा goods, and IGST will be charged in this case. ठीक है, क्लियर? भारत माता की जय। हाँ है ना भाई, ये लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि दिल में बसा हुआ बेटा ये तो। हाँ है ना भाई, क्लियर? आई होप समझ में आया बेटा कैसा आंसर लिखते हैं बेटा आपको। अब देखो बेटा, अब देखो अभी मैंने जो आंसर लिखा है ना बेटा, ये प्रॉपर एग्जाम में किस तरह से लिखना वो मैंने लिखा है बेटा आपको। अब ये क्या है, ये स्टडी मटेरियल की क्वेश्चन बेटा, क्या है बेटा ये स्टडी मटेरियल की क्वेश्चन। इन्होंने क्या दे रखा बच्चा, केवल एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ पे इस तरह से आंसर दे रखे बच्चा। ठीक है, क्लियर? ऑल्दो जो हमने लिखा है वही सब इसमें भी लिखा होगा बेटा, पर हमारा प्रेजेंटेशन इज बेटर बेटा, एग्जाम में आप ऐसे ही लिखिएगा बेटा। हाँ है ना मालिक? चलिए सर, पृथ्वी नाम सुना आपने बेटा, ये एसोसिएट से बेटा, Prithvi Associates is engaged in the supply of taxable goods. It inquires from its tax advisors as to whether any activity can be treated as supply even if made without consideration in accordance with the provisions of the CGST Act. Enumerate such activities if any बेटा। मतलब ये अपने टैक्स कंसल्टेंट से क्या पूछता है बेटा, ये अपने टैक्स कंसल्टेंट से पूछता है क्या कि अगर विदाउट कंसिडरेशन कोई ट्रांजेक्शन है तो क्या सप्लाई होता है? आप कंसल्टेंट बोलो ना, हाँ होता है। होता है तो बताओ कौन सा होता है, बता। शेड्यूल 3 के सारे ट्रांजेक्शन आपको लिख के आना बच्चा, शेड्यूल 1 के सारे ट्रांजेक्शन आपको लिख के आने हैं, जिसके अंदर लिखा है क्या, ये चार पैराग्राफ जहां पे सप्लाई होता है बेटा। फर्स्ट तो परमानेंट ट्रांसफर याद है बच्चा आपके, जहां पे आईटीसी लिया है बेटा। सेकंड रिलेटेड पर्सन या डिस्टिंक्ट पर्सन बच्चा। थर्ड प्रिंसिपल टू एजेंट या एजेंट टू प्रिंसिपल बेटा। और लास्ट क्या बेटा, इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज, याद आया बच्चा आपको? यस, हाँ है ना भाई, ये चारों लिखना है। कोई खास बात है बच्चा इसमें नहीं। आइए sir, question number 4, composite supply is treated as supply of that particular goods or service which attract highest rate of tax. Examine the validity बेटा। कंपोजिट सप्लाई को हम क्लासिफाई करते हैं जहां पे हाईएस्ट लायबिलिटी आती है बच्चा, क्या ये वैलिड है बेटा? तो बोलो क्या आंसर होगा, बताओ मुझे आप। This statement is invalid.
अब बताओ वैलिड क्या होगा, बताओ बच्चों। Composite supply is treated as supply of that particular goods or service which gives it principal supply, which is the principal element बेटा। हाँ है ना भाई? यस, ठीक है, ये आंसर लिखना बेटा आपको। आइए सर, और मिक्स सप्लाई होता है ना बेटा, वो हाईएस्ट रेट होता है बच्चा। हाँ है ना भाई? चलिए, transfer of title and और possession is necessary for a transaction to constitute supply of goods. क्या ओनरशिप ट्रांसफर होना कंपलसरी है क्या बेटा? आवाज नहीं आ रही ओए सर, ध्यान देना बच्चों, इधर ध्यान। सर ट्रांसफर ऑफ टाइटल, क्या बोला sir? Transfer of title and possession. सुनना बेटा ध्यान से, अगर नहीं दिया तो क्या वो सप्लाई ऑफ गुड्स कहलाएगा बेटा? आप मुझे बताओ, अगर मैंने कोई गुड्स आपको बेचा है बेटा, जैसे ये गुड्स, इधर ध्यान, ये मैंने आपको बेचा बेटा, तो ये बेचा कब कहलाएगा बेटा? बेचा है मैंने जब मैंने ऑनरशिप भी दी है और पोजीशन भी दिया है बेटा, हाँ है ना? क्लियर? इसलिए सर अगर मैंने मान लो पोजीशन दिया होता पर ओनरशिप नहीं दी होती तो सर्विस ना बेटा यार, हाँ है ना भाई? इसीलिए title as well as possession both have to be transferred for a transaction to be considered as supply of goods. In case अगर टाइटल ट्रांसफर नहीं हुआ है, the transaction would be treated as supply of service in terms of schedule 2 para 1 clause number B. In some cases possession may be transferred immediately, पर टाइटल हो सकता है बाद में ट्रांसफर होगा upon payment of all the installment. याद आया बच्चा आपको? Sir in case where the possession is transferred immediately but title may be transferred at a future date, like in case of sale on accrual basis या ऑन हायर परचेज। याद आया बेटा आपको? तो ऐसे केस में such transaction will also be termed as supply of goods, पर वहां पे ओनरशिप शैल ट्रांसफर बच्चा, हाँ है ना भाई? यस, क्लियर? मतलब पोजीशन और ओनरशिप दोनों चाहिए बेटा, हाँ है ना मालिक? क्लियर? डन। कुछ समझ में आया कि गया बेटा? चलिए examine, examine whether the following activities would amount to supply under section number 7 read with schedule number 1 of the CGST. बताओ ये सप्लाई होंगे कि नहीं होंगे बेटा? अच्छा, read with schedule 1 मतलब शेड्यूल 1 में क्या बेटा? विदाउट कंसिडरेशन बेटा, ठीक है। तो सेक्शन 7 के साथ में शेड्यूल 1 को ध्यान में रखते हुए आपको आंसर देना है कि सप्लाई है कि नहीं है। सर फर्स्ट आप देंगे बेटा आंसर, चलेगा सर? प्लीज रिक्वेस्ट क्या है, take each question as a challenge, ठीक है सर? मैं आपको एक भी लाइन ऐसा नहीं जो नहीं पढ़ा है बेटा मैंने, ठीक है, आपने पढ़ा है। Now take each question as challenge to yourself कि देखते हैं हमको आता कि नहीं आता बच्चा। क्लियर सर? सुनना, Sulekha, manufacturers have a factory in Delhi and a depot in Mumbai. एक मिनट, इतना सब पढ़ते ही क्या समझ में आया बेटा? आवाज आ रही है? Both these establishments are registered in the respective states. Finished goods are sent from factory in Delhi to the Mumbai depot without consideration so that the same can be sold. बताओ सप्लाई के स्कोप में आएगा कि नहीं आएगा बच्चा? जब हमने आंसर लिखा वही है बेटा ये वाला क्वेश्चन। यस, एमटीपी का क्वेश्चन बेटा ये। सेकंड, रमन, नाम सुना आपने बेटा? मैंने बोला था बेटा रमन का भाई है बेटा, आउट ऑफ इंडिया बेटा, देखते वही है कि नहीं मुझे पता नहीं बेटा। Sir, Raman is an architect in Chennai. His brother who is settled in London is well known lawyer. कुछ याद आ रहा है बेटा आपको? कुछ याद आ रहा है बच्चा आपको? Raman has taken legal advice from him free of cost with regard to his with regard to his family dispute. पहली बात तो ये import of services without consideration, वो सप्लाई ऑफ सर्विस के स्कोप में आता है, in the course of further of business होना चाहिए, plus from your related person होना चाहिए या other establishment located outside India होना चाहिए बच्चा। हाँ है ना भाई? आप मुझे बताओ क्या सप्लाई के स्कोप में आएगा कि नहीं आएगा बच्चा? आवाज आ रही हो? क्यों नहीं आएगा? क्योंकि चलो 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 एक, एक काम कर, एक काम, चलो फैमिली डिस्प्यूट नहीं होता बेटा, बिजनेस डिस्प्यूट होता बेटा। अब बताओ, चलो अब बताओ बच्चा, तो भी नहीं आएगा क्योंकि आपका भाई है भाई, और भाई रिलेटेड नहीं होता है। अगर वो डिपेंडेंट होगा तो रिलेटेड है, वो वेल सेटल्ड लॉयर है बेटा, तो डिपेंडेंट नहीं, डिपेंडेंट नहीं तो रिलेटेड नहीं, रिलेटेड नहीं तो import of services from your related person नहीं हुआ, और रिलेटेड पर्सन नहीं हुआ तो कोई GST नहीं लगेगा। अब भले ही झगड़ा किसका हो बेटा, परिवार का हो या बिजनेस का हो बच्चा। देखो सी पॉइंट भी यही है बेटा, would your answer be different in the above case अगर Raman has taken advice in respect of his business unit in Chennai, तो भी हमारा आंसर चेंज नहीं होगा। क्यों चेंज नहीं होगा बच्चा?
कि बिजनेस के लिए होना चाहिए agreed, but from your related person होना चाहिए। ये भाई हमारा रिश्तेदार ही नहीं है क्योंकि हम पे डिपेंडेंट नहीं है। तो ये import of services from related person और his other establishment located outside India supply के स्कोप में आता है सर। पर ध्यान देना बच्चा, in the course of further business होना चाहिए। पर सबसे पहली बात क्या, वो रिलेटेड तो होना चाहिए ना बेटा यार आपका, वो रिलेटेड ही नहीं है। शायद मजा आ रहा है बेटा आपको पॉइंट में, आवाज नहीं आ रही ओए, यस पक्का बच्चों, आवाज नहीं आ रही सर, डन पक्का, गुड सरकार। सर कुछ समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है बच्चे? ठीक है, तो एक काम करें, इसका आंसर मैं लिखूं बेटा आपको, तो लिखने की प्रैक्टिस भी आपको हो जाएगी बच्चा। ठीक है, चलो रमन वाले क्वेश्चन का मैं आंसर आपको लिखवा रहा हूं बच्चों। लिखिए question number 6 B, B for bomb, butterfly, पढ़ो ध्यान से सर। रमन, ए होशियारी, ए होशियारी, नजर इधर एक बार पहले क्वेश्चन वापस पढ़ो बेटा। Raman is an architect in Chennai. His brother who is well settled lawyer in London. Raman has taken legal advice from him free of cost with regard to his family dispute बच्चों। ओके ठीक है, अब लिखना है इसका आंसर बच्चों, लिखो। पहले क्या लिखेंगे बेटा, एप्लीकेबल प्रोविजन बच्चों, लिखो। ए होशियारी, एप्लीकेबल प्रोविजंस। अच्छा पता है एप्लीकेबल प्रोविजन में ऐसा नहीं कि बेटा पूरा सेक्शन नंबर 7 लिख के आ जाए बच्चा आप लोग, जो रिलेटेड कंटेंट है वो बेटा। क्लियर सर? एप्लीकेबल प्रोविजन बच्चों, सर लिखिए as per, as per section number 7 sub section 1 clause number C, मतलब 7 1 C, read with schedule 3। आ, मैं पता नहीं शेड्यूल 3 पता नहीं बार बार क्यों बोल रहा बेटा मैं, read with schedule 1 para number 4, as per section 7 1 C read with schedule 1 para number 4, comma import of services, import of services by a person from his related person located outside India. थोड़ा फास्ट बोला मैंने इस बार ऐसा, अच्छा अच्छा, मुझे लगा आप लोग लिख रहे हो तो क्या दिक्कत है बेटा। Import of services by a person from his related person located outside India, located outside India will be covered under the scope of supply, will be covered under the scope of supply. Supply को इन्वर्टेड वर्ड में लिखना बेटा, ठीक है? Will be covered under the scope of supply if it is in the course or furtherance of his business. If it is in the course or furtherance of business, although, although it is without consideration, although it is without consideration. Full stop. Further, further, further. एक बार लिखना बेटा ना, हाँ तीन बार बेटा, वेरी गुड बेटा, हाँ सर। फर्दर एक बार और लिख दे बेटा, comma, the term related person, the term related person includes family, full stop. The term family, the term family includes brother, भाई भाई। The term family includes brother also if, brother also लिखना, brother also if he is wholly or mainly dependent on the person. If he is wholly or mainly dependent on the person. If he is wholly or mainly dependent on the person. Full stop. ठीक है भाई, यस। तो हमने क्या किया बेटा, ना तो पूरा फैमिली का डेफिनेशन लिखा बेटा, ना हमने पूरा शेड्यूल वन लिखा बेटा, ना हमने पूरा रिलेटेड का डेफिनेशन लिखा बेटा। समझा मेरी बात? जो रिलेटेड, जो रिलेवेंट कंटेंट था वो हमने लिखा बच्चा, ठीक है। अब लिखिए फैक्ट ऑफ द केस बच्चा। आ रहा मजा कि नहीं आ रहा बच्चा आपको? क्लियर? कंटेंट रिवाइज हो रहा बच्चा आपका? गुड। लिखिए क्या लिखा था बेटा आपने को? फैक्ट्स ऑफ द केस। अच्छा, फैक्ट ऑफ द केस में बेटा आपने को क्या लिखना है? पूरा एज इट इज क्वेश्चन नहीं छापना बेटा। काम की बात क्या है बेटा? काम की बात क्या है? Fact of the case, Raman has imported, Raman has imported services from his brother, from his brother with regard to his family dispute, with regard to his family dispute. Okay, full stop लिखो, ठीक है, आगे लिखना है भाई, ए, ए, क्या कर रहे हो सर? सर मतलब ये किसका है? दर्शन सर का बेटा। अच्छा अभी दर्शन सर का ही माहौल चल रहा है बेटा, फुल गुड बेटा। सर विजय सर वाला थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल का है वो वाला बेटा, वो अलग वाला बेटा सिस्टम है ना, जो मैं यहाँ बोलने में शर्म आती बेटा। सर सुनना, अच्छा ये वाला विजय सर वाला बेटा, ये एक्सट्रीम लेवल वाला है बेटा, समझ रहा हूं मैं आपकी बात बच्चा। अच्छा ये एक्सट्रीम लेवल का नहीं है बेटा, अच्छा और है बेटा नेक्स्ट लेवल वाला बेटा सर। ओके अच्छा हाँ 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 इधर इधर मान लो, अरे मानो लिखना है बेटा, लिखना है लिखना है लिखना है। Further in this case Raman's brother, Raman's brother is a well known lawyer, Raman's brother is a well known lawyer. अरे ठीक है ना, वेल नोन वेल सेटल्ड एक ही बात है बेटा, क्लियर? कोई अरे हाँ हाँ तू उसके पीछे हाथ मत घुमा बेटा, तू अपने पीछे घुमा बेटा। सर इधर ध्यान दे सर, सर सुनना इधर, अरे यार मैं बिल्कुल कॉमन सेंस में बोला रहा, पता नहीं कहाँ कहाँ से लिंक कर देते बेटा। पता आप लोग जिस तरह से रिएक्शन था तो फिर मेरे को समझ में आता, अच्छा आपने इसका मीनिंग ये निकाला होगा बेटा। सर इधर ध्यान, कहीं मेरी थॉट्स करप्ट नहीं हो जाए बेटा जीवन में। सर सुनना, मैं बहुत सुधरा हुआ लड़का हूं बेटा। सर सर फर्दर क्या लिखवा रहे, एक मिनट रुको। Raman's brother is a well known lawyer, it means, comma करके लिख देना, it means he is not dependent on Raman, it means he is not dependent on Raman.
नहीं है सर, कोई स्केल नहीं है बेटा। सर सुनना, देयरफॉर, देयरफॉर फुल स्टॉप करके लिखना, देयरफॉर कॉमा, स्केल की जरूरत क्यों पड़ी तेरे को बेटा? Sir therefore he is not a related person, या फिर ऐसे लिख दो, therefore Raman and his brother are not related persons. हाँ तो ठीक है ना, हिज पर लिख दो ना, एक ही बात है भाई। Therefore he is not a related person of Raman, एक ही बात है ना sir. He is not a related person of Raman. Hmm, conclusion, इतने बदमाश लोग हो तुम सर। कंक्लूजन बेटा, मेरे स्टूडेंट हो बेटा, गुड गुड बेटा। सर इसलिए मैंने बोला बदमाश बेटा, विजय सर को तो बोलता बिगड़े हुए बच्चे सर। <laughs> सर सुनना बात ध्यान से भाइयों, संत सर, <laughs> सर सुनना बात ध्यान से। सरकार इधर इधर, अरे कंक्लूजन लिखो, conclusion, conclusion, since services are imported without consideration, since services are imported without consideration from unrelated person, from unrelated person, since services are imported without consideration, services are imported without consideration from unrelated person, therefore, therefore it is not supply, it is not a supply at all, it is not supply at all, whether services are imported for personal purpose or for business purpose, for personal purpose or business purpose. Full stop. Bharat माता की जय। क्लियर? समझे मेरी बात? आवाज नहीं आ रही ओए। क्लियर? समझे? ये सप्लाई नहीं है बेटा। अब इसका सी का आंसर लिखो बेटा, सी का आंसर लिखो बेटा, इसके ही, इसी का सी का आंसर। ये बी का आंसर था बेटा, ए होशियारी, सी का भी लिख बेटा।
एक मिनट, अच्छा दो लाइन का आंसर ही बचा। सी, सी का क्वेश्चन पढ़, क्वेश्चन पढ़ बेटा एक बार। Would your answer be different if in the above case Raman has taken advice in respect of his business unit in Chennai? Clear? लिखिए आंसर। प्रोविजन तो आप लिख चुके हो बेटा। क्लियर? आंसर लिखिए बेटा इसका। The answer will remain same as in case of B. B मतलब B का जो आंसर था वही इसका भी आंसर रहेगा बेटा। The answer will remain same as in case of B, comma, <coughs> because services are imported. Services are imported from unrelated person, from unrelated person without consideration, from unrelated person without consideration. Are you clear, sir? Uh, अब आगे लिख दो। Uh, it's of, uh, नहीं नहीं सुनो, मैंने क्या लिखा है आपको बेटा? The answer will remain same as in case of B because services are imported from unrelated person without consideration. Sir, therefore it's irrelevant. It's irrelevant whether services are imported for personal purpose or business purpose. It's irrelevant that services are imported for personal purpose or business purpose. Full stop. Hence, hence no GST will be charged. Hence no GST will be charged. या फिर hence, uh, no GST will be charged, ये काट दो बेटा please. Hence it is not supply at all. क्योंकि इसने, इसने क्वेश्चन अपने से क्या पूछा, क्या पूछा है? सप्लाई है कि नहीं बेटा? तो अपने भी आंसर वही लिखो ना। Hence it is not supply at all. Full stop. It's not supply at all. Okay, clear, very good बेटा। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर 7। क्या बाय इतना पागल हो गए बेटा आप लोग, पढ़ो। आज देखा जाए तो मैंने कुछ पढ़ाया ही नहीं बेटा आपको। क्या पढ़ाया मैंने बताओ? मिक्स सप्लाई के और कंपोजिट सप्लाई के सर्कुलर बताया मैंने आपको बेटा। फिर क्या कराया मैंने? पूरा रिवीजन कराया बेटा आपको। क्लियर? अब क्या कर रहा हूँ क्वेश्चन बेटा, जो हमने पढ़ा है वही क्वेश्चन कर रहे बेटा हम लोग, ठीक है? क्लियर? आपको तो होना चाहिए कि आज हमारा चैप्टर खत्म हो गया और सारे रिवीजन भी हो गए और सारे क्वेश्चन भी खत्म हो रहे बेटा यहाँ पे, ठीक है? ध्यान देना बच्चों। सर नहीं अभी नहीं, अभी नहीं, जब पूरा खत्म होगा तभी बात करेंगे बेटा हम। हाँ है ना भाई? सर स्टेट देखो बच्चों, सर ध्यान देना, ये इंस्टीट्यूट के वो सारे क्वेश्चन है जो हम कर रहे हैं बेटा। क्लियर? अगर ये सारे आपको आगे मतलब आपका ध्यान ना कॉन्फिडेंस नेक्स्ट लेवल पर जाएगा बच्चों, ठीक है? और हाँ मुझे भी पता है बेटा कि मैं अगर ये बोलूँगा नहीं होमवर्क है बेटा आपके लिए तो भी आपसे हो जाएगा बेटा, पर यहां बात कर लेता ना बच्चा एक बार में यार, ठीक है सर? ध्यान दो। State whether the following supplies would be treated as supply of goods or supply of services as per schedule number 2 बेटा। शेड्यूल 2 के हिसाब से बताना सप्लाई ऑफ गुड्स है कि सप्लाई ऑफ सर्विस है बच्चा। फर्स्ट क्या बेटा? रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी बेटा, जल्दी बता। Service. Second, goods forming part of the business asset are transferred or disposed of by or under the direction of the person carrying on the business. Supply of goods. Sir, next, transfer of right in goods without transfer of title. Service. Sir, transfer of title in goods under an agreement which stipulates that property shall pass on a future date बेटा। Supply of goods. Bharat माता की जय। सर नाम पढ़ते ही, लैंग्वेज पढ़ते ही याद आ रहा ना बेटा आंसर। चलिए sir question number 8, determine whether the following supplies would be treated as supply of goods or supply of services as per schedule number 2. So temporary transfer or permitting the use or enjoyment of any IPR. क्या है? Supply of service. Supply of goods by an unincorporated association or body of person to a member thereof for cash, deferred payment या other valuable consideration. बेटा goods बेचा बेटा आपने, क्या होगा? Supply of goods as per section number seven one double A. हाँ है ना भाई? Yes. Any treatment or process which is applied to another person's goods बेटा। सर किसी और की गुड्स पे आपने कोई ट्रीटमेंट किया, प्रोसेस किया, बताओ क्या है? Supply of service, job work बेटा। Sir transfer of title in goods बेटा, गुड्स, गुड बेटा, आराम मजा। Yes. The goods supplied on hire purchase basis will be treated as supply of service. Examine the validity बेटा, क्या है ये? Supply of goods. Clear sir? जहां पे सर हायर परचेज बेसिस मतलब ownership shall transfer on a future date, इसलिए सप्लाई ऑफ गुड्स कहलाता है बेटा। हाँ है ना भाई? Yes. Sir examine whether the activity of import of services in the following independent cases would amount to supply under section number 7 of the CGST Act or not बेटा। इंडिपेंडेंट केस मतलब ये सारे केस अपने आप में क्या है बेटा? अलग है बेटा। सर ध्यान से बेटा ना, मिस श्रीनिधि कौशिक, नाम सुना आपने बेटा कभी? ये एक इंटीरियर डिजाइनर है बच्चा। क्या करती बेटा? इंटीरियर डेकोरेशन कर देती बेटा, ठीक है ना, जिंदगी बदल जाएगी बेटा आपकी। क्लियर सर? ध्यान देना बेटा, अच्छे घर में रहोगे तो जिंदगी बदलती है बेटा उसमें, इसलिए। सर मिस पढ़ो ना, श्रीवल्ली नहीं बुलाया रे सर, पुष्पा भी नहीं है बेटा पे। Sir miss Srinidhi Kaushik received interior decoration services for her residence located in Bandra, Mumbai, from Mister Rachel of Sydney, Australia. बेटा इंडिया वाले क्या मर गए थे क्या बेटा? Sir from Rachel of Sydney, Australia बेटा। Clear? The amount paid for the said service is dollar five thousand Australian dollar बच्चा। ए होशियारी, क्या हुआ इसमें? ए होशियारी भाई, सबके भाई ध्यान देना बेटा, सबके भाई ओम भाई। सर मान लो आपने, ए, मानना कुछ नहीं बेटा, बताना है। सर आपने क्या किया बेटा? <clears throat> सर्विसेज इंपोर्ट करी है फॉर अ कंसिडरेशन, और आपको पता है import of service for a consideration whether और not in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। आवाज नहीं आ रही हुई सर, आप मुझे बताओ सर, बिजनेस के लिए हो या ना हो, कोई फर्क पड़ता क्या बेटा? सर उसने घर पे बुलाया बेटा इंटीरियर डेकोरेशन के लिए बच्चा। क्लियर? बताओ इंपोर्ट ऑफ सर्विस है कि नहीं बच्चा? है, सप्लाई के स्कोप में आएगा। भारत माता की जय। अच्छा रीजन समझ में बेटा आपको, ये आपको लिख के ना बेटा ये रीजन बेटा। क्लियर सर? कुछ सैंपल बेस में क्वेश्चन के आंसर आपको लिखूंगा, सो आपको पता रहे कैसे आंसर लिखने बेटा आपको, ठीक है? या लिखूं इसका आंसर भी बेटा? डन। चलिए, miss Srinidhi Kaushik received interior decoration services for her residence located at Bandra, Mumbai from her brother. Wow. Mister Varun residing in Sydney, Australia. Oh, oh, oh. Wholly dependent on Miss Srinidhi बेटा। कौन है बेटा भाई? ये भाई सही वाला भाई है बेटा। क्लियर भाई? ओम भाई, ये कौन से भाई है बेटा? रियल भाई है बेटा। कौन से? Related person. Further miss Srinidhi did not paid any consideration for the said service बच्चा, एक रुपया नहीं दिया बेटा उसने, तो import of service without consideration.
होली डिपेंडेंट मतलब रिलेटेड पर्सन। पर क्या इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है क्या बच्चे? ध्यान देना बेटा, रिलेटेड पर्सन से अगर आपने सर्विस इंपोर्ट करी है शेड्यूल 1 पैरा नंबर 4 में तभी कवर होगा if it is in the course और फर्दरेंस ऑफ आवर बिजनेस। घर के लिए उसने सर्विस ली, कोई सप्लाई नहीं होगा, कोई GST नहीं लगेगा। पर बताओ अगर यही सर्विसेज श्रीनीति ने ली होती किसके लिए बेटा? Relating to her business premises बच्चा, घर के लिए नहीं बच्चा, तो बताओ क्या होगा बेटा? सर ये सप्लाई होगा क्योंकि import of services from your related person in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस सप्लाई के स्कोप में आएगा और क्या लग जाएंगे बेटा? GST बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर? और लिखा है क्या? Note, any specific exemption by way of notification needs to be ignored. इसका मतलब सर हम जब पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 9 मेगा एग्जेम्पशन लिस्ट, उसमें अगर कोई सर्विस एग्जाम करी तो उससे अभी मतलब नहीं है, हमको देखना है कि सप्लाई है कि नहीं बेटा। ठीक है, जो हम ऑलरेडी देख चुके हैं बेटा। भारत माता की जय। आ रहा मजा कि नहीं आ रहा बच्चा? गुड। इसलिए मैं कहता हूं क्या, पढ़ाई इतनी अच्छे करो कि क्वेश्चन देखने के बाद आपको प्रोविजन देखना नहीं पड़े बेटा। समझे मेरी बात बच्चा? बहुत सारे लोग क्या करते बेटा, यार यहाँ पे तो सप्लाई नहीं लिखा है, क्यों नहीं लिखा, एक बार देखते वापस है बेटा, और वहां देखिए क्यों बेटा, इसका मतलब वहां ढंग से नहीं पढ़ा बेटा आपने। क्लियर? लो इतना अच्छे से पढ़ो कि क्वेश्चन अपने आप हो बच्चे। सरकार आइए क्वेश्चन नंबर 11, दमदम दमदम इलेक्ट्रॉनिक्स, बुम बुम नहीं बेटा, दमदम बेटा। सर बुम बुम इलेक्ट्रॉनिक नहीं होते बेटा, बुम बुम तो पटाखे होते बेटा। Sir Damdam electronics has sold the following electronic items to Akbar retail store बेटा। सर अकबर भाई को ये फॉलोइंग इलेक्ट्रॉनिक आइटम बेचे बेटा इसने, refrigerator, stabiliser, LED TV, AC, stabiliser for AC, इन पे सब पे रेट ऑफ टैक्स दे रखा बेटा। हाँ है ना रे होशियारी? एक मिनट पढ़ो पढ़ो, Damdam electronics, Damdam electronics has issued a single invoice, जल्दी मत करना, indicating price of each of the above item separately. Bill एक ही है पर सबका प्राइस अलग अलग लिखा है। बताओ मुझे क्या कंपोजिट या मिक्स है क्या बेटा? ये कंपोजिट की बात तो आती नहीं बेटा वैसे भी, पर मिक्स है क्या बेटा ये? नहीं। क्यों नहीं है बेटा? सिंगल प्राइस नहीं है। मैंने शायद एग्जांपल दिया भी था बेटा आपको। Clear? Akbar retail store has given a single cheque of rupees 1 lakh for all the items as a composite discounted price. Sir ध्यान देना बेटा, जैसे इसने बिल पर सब गुड्स का अलग अलग वैल्यू लिखा बेटा, सबका वैल्यू मिला के, सबका वैल्यू अलग अलग था बेटा, सब मिला के मान लो वन लाख फाइव थाउजेंड आता बच्चा। कितना था बेटा? 1,05,000। अकबर ने क्या क्या बेटा चेक बना के दिया, ये 1 लाख रख, सब मिला के मैं एक लाख रुपए दे रहा हूं बेटा, हाँ है ना। State the type of supply and the tax rate applicable in this case बच्चा। सर कस्टमर आपको पेमेंट कैसे दे रहा है उससे मतलब है क्या बच्चा? सर सप्लायर ने जो बिल इश्यू किया है क्या उसमें क्या सिंगल प्राइस चार्ज किया है? आवाज नहीं आ रही ओए नहीं सर, इसलिए sir respective value respective tax, बात खत्म बच्चा। हाँ है ना भाई? यस। ना कंपोजिट ना मिक्स है बेटा, ये कंपोजिट तो वैसे भी नहीं होगा बेटा क्योंकि ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में साथ में सप्लाई नहीं होता बेटा ये, ठीक है। मिक्स नहीं होगा क्योंकि सिंगल प्राइस चार्ज नहीं किया। और मैं तो कह रहा हूं कि कस्टमर पेमेंट देगा नहीं बेटा, मान लो बैड डेब्ट कर दिया तो क्या जीएसटी नहीं लगाएंगे क्या बच्चा? लगाएंगे ना यार, अपने को तो सप्लायर के एंगल से देखना है कि उसने क्या बिल में सिंगल प्राइस लिखा कि नहीं लिखा बच्चा, ठीक है। अब कस्टमर ने भले ही सिंगल कंपोजिट चेक दिया हो as a single composite discounted price, उससे हमें मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए सरकार, sir Manikaran, Manikaran a registered supplier of Delhi has supplied 20,000 packages at rupees 30 each to Makhija Gifts shop in Punjab. Okay. Each package consists of 2 chocolates, 2 fruit juice bottles and a packet of toy balloons. बेटा हर कॉम्बो पैक में क्या क्या बेटा? चॉकलेट से, जूसेस से और बलून से बेटा। आप मुझे बताओ क्या ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में साथ में सप्लाई होता है क्या बेटा ये? नहीं, तो इट्स अ मिक्स सप्लाई क्योंकि प्राइस सिंगल लिया बेटा, तीस रुपए ईच बेचा। हाँ है ना भाई? Clear. Determine the rates of GST applicable in the given case, assuming the rate of GST to be as under, बताओ बीस हजार पैकेज बच्चा इंटू थर्टी रुपी बेटा कितना होता है? सिक्स लाख। सिक्स लाख पे क्या रेट ऑफ टैक्स लगेगा बच्चा? बता सर मैं बताए ये देखूंगा भी नहीं कि कौन सा गुड्स है, डायरेक्ट क्या लगा दूंगा बेटा मैं, हाईएस्ट रेट एटीन परसेंट लग जाएगा। भारत माता की जय। इसका आंसर लिख पाओगे बेटा आप लोग? इजीली लिख पाओगे बेटा आप? यस। पहले तो क्या लिखना, एप्लीकेबल प्रोविजन बेटा, मिक्स सप्लाई क्या होता है, फिर फैक्ट ऑफ द केस लिखेंगे, फिर कंक्लूजन आंसर कि ये सर मिक्स सप्लाई है इसलिए हाईएस्ट रेट अप्लाई होगा, और हाईएस्ट रेट कितना है बेटा एटीन परसेंट, इसलिए entire combo will be classified under the heading of chocolates, और चॉकलेट रेट कितना है बेटा एटीन परसेंट, तो पूरे सिक्स लाख पे क्या लग जाएगा बच्चा एटीन परसेंट, इसलिए आंसर ये रहेगा। भारत माता की जय। चलिए Gagan, Gagan engineering private limited, क्या बोला है sir? Gagan engineering private limited registered in Haryana is engaged in providing maintenance and repairing service of, of heavy steel machine.
ठीक है साहब, कुल मिला के रिपेयरिंग मेंटेनेंस करता है रे, हैवी हो या लाइट हो, अपना मतलब है क्या बेटा? नहीं। For carrying out the repair work Gagan Engineering Private Limited sends its container truck equipped with, equipped with items like repair equipment, consumables, tools, parts, etc. from Haryana workshop to its own repairing centers registered under GST law located in other states. याद आया क्या बेटा आपको? वो हमारा बड़े-बड़े पावर प्लांट का हम रिपेयरिंग करते बेटा, याद आया बेटा आपको? क्लियर? हमने रिपेयरिंग ट्रक बना रखी बेटा, जिसमें सारी मशीन वगैरह है बेटा, हाँ है ना भाई? हमने क्या किया सर, हमने अपने ही सर वर्कशॉप से, हरियाणा के वर्कशॉप से अपने ही अदर रिपेयरिंग सेंटर जो है बेटा, जो लोकेटेड है अदर स्टेट्स में अक्रॉस इंडिया, वहाँ हमने क्या किया बेटा, ये ट्रक भेजी बेटा, where the client machinery are being brought and are being repaired बेटा। वहाँ पे हम क्या करते हैं, क्लाइंट्स की मशीन ले आते और वहाँ पे हम रिपेयरिंग कर लेते बच्चा। Clear? Discuss the leviability of GST on interstate movement of trucks from the workshop of Gagan Engineering Private Limited in Haryana to its own repairing center located in other states across India. आप मुझे बताओ, वो रिपेयरिंग की ट्रक जब हमारी एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच गई, भले वो डिस्टिंक्ट पर्सन है, क्या मोड ऑफ कन्वेंस जो ट्रक यूज किया है, क्या ट्रक सप्लाई हुआ है क्या? आवाज नहीं आ रही हुई, ट्रक सप्लाई नहीं हुआ है। और ट्रक सप्लाई नहीं हुआ तो वो जीएसटी के स्कोप में नहीं आता, सप्लाई के स्कोप में नहीं आता तो जीएसटी नहीं लगेगा। बोलो यस सर, आवाज नहीं आ रही हुई, यस सर, क्लियर। इसलिए क्या लिखा बेटा, दस inter state movement of truck from the workshop of Gagan Engineering Private Limited located in Haryana to its repairing center located in other state is neither supply of goods nor supply of service. कोई सप्लाई नहीं होगा, कोई जीएसटी नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा बच्चा? क्योंकि नो डाउट दोनों डिस्टिंक्ट पर्सन है बेटा, पर आपने सप्लाई ही नहीं किया, केवल मोड ऑफ कन्वेंस यूज किया बच्चा आपने। हाँ है ना भाई? अरे क्लियर है मालिक? ठीक सर। आइए सरवना एंड सन्स, अगला क्वेश्चन बेटा। अच्छा एक मिनट, अब जैसे इसके अंदर आंसर में ये सर्कुलर का नंबर भी लिखा है बेटा, ठीक है, ये सर्कुलर नंबर आपको लिखने की जरूरत नहीं है, याद भी करने की जरूरत नहीं बच्चा आपसे, ठीक है, कोशिश भी नहीं करना बेटा। चलिए सर, सरकार सरवना एंड सन्स सर, चलो एक काम करना सर, मैंने नहीं पढ़ा क्वेश्चन क्या बेटा, पर इसका आंसर आप लिख के आएँगे बेटा होमवर्क में, चलेगा? क्लियर? आपसे हो जाएगा गारंटी बेटा, पर I need the answer in writing बेटा।
क्वेश्चन नंबर 14 मैं आपको दे रहा हूं ना पीडीएफ बेटा, आपके पास आ जाएगा बच्चों, ठीक है। तो मैं आपके ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में ये पीडीएफ शेयर करने वाला हूं। और सर आप लोग जो यहाँ फेस टू फेस बैच में बैठे बेटा, बुक्स आ चुकी है नीचे बेटा ऑफिस में, आप कलेक्ट भी कर लेना बेटा अपनी बुक, क्वेश्चनर बुक बेटा। और जो online लेक्चर देख रहे बेटा उनको भी हमने बुक डिस्पैच कर दी बेटा, ठीक है, आपके घर पे डिलीवर हो जाएगी। जब तक नहीं आया तब तक आप ये रेफर कर सकते हो। कुछ लोगों को डिलीवरी भी हो गई होगी बेटा। सरकार आइए सर, ये भी लिखिए होमवर्क बेटा, फिफ्टींथ लिखो बेटा होमवर्क, क्लियर। ये पढ़ा रखा मैंने क्वेश्चन आपको बेटा, ओके। चलिए, पर ये आंसर आपको लिख के लाना है, मतलब लिख के लाना है। चलिए सर, मान लो ये अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा, sixteen. PTL private limited is a retail store of merchandise located in 25 states और यूनियन टेरिटरीज इन द कंट्री बेटा। For the purposes of clearance of the stock of merchandise, कपड़े, and to attract customers, customer को अट्रैक्ट करने के लिए PTL private limited launched scheme of buy one get one free बेटा, for the same type of merchandise. For instance, एक शर्ट के साथ में दूसरा shirt free, one shirt to be given free with the purchase of one shirt. Determine how the taxability of goods supplied under buy one get one free scheme is determined. सरकार आप मुझे बताओ, पहली बात तो ये, जैसे एक शर्ट है तीन हजार रुपए का बेटा, क्लियर। एक्चुअली तो बेटा अगर आप इस शर्ट को देख रहे हो बेटा तो तीन सौ रुपए का बेटा ये। सर सुनना, मैं बेटा रोड साइड पे मिलता है ना बेटा, अंधेरी स्टेशन वही साइड में होता है ना, वही से लेता बेटा मैं, क्लियर। बस फिर मैं क्या करता बेटा, उस पर ऐसा चिपका देता हूँ लोगो वगैरह बेटा, क्लियर। तो तीन सौ रुपये और दस रुपये बेटा, और दो पांच रुपए की फेविक्विक बेटा, ठीक है। तीन सौ पंद्रह में शर्ट रेडी बेटा अपना ब्रांडेड। सर सुनना, नहीं नहीं नहीं, मैं बेटा पैसा खर्च वही करता जिसमें पैसा होता है बेटा। सर पढ़ो ध्यान से सर, ये भी बेटा अंदर स्टेशन में मारी थी बेटा मैंने ट्रेन से। सर सुनना, सर सुनना बेटा, ओ भाई, ओ मालिक, सर आप मुझे बताओ, तीन सौ रुपए का शर्ट आपने परचेज किया और साथ में एक शर्ट फ्री, तो मुझे बताओ अगर ये सब buy one get one free का जो ऑफर चलता है बेटा, आप उस शोरूम पे जाके ये बोल सकते हो क्या, अंकल अंकल वो बाय वन वाला नहीं चाहिए, वो गेट वन फ्री वाला दे दो ना प्लीज सर। आप बोल तो सकते हो बेटा, पर वो फ्री में क्या देगा बेटा आपको, क्लियर।
समझे मेरी बात सर? समझे मेरी बात सर? क्या वो फ्री वाला शर्ट आपको देगा क्या बेटा? एक minute, buy one get one free, क्या कुछ फ्री है क्या बेटा? नहीं। बाय वन करोगे तो गेट वन फ्री है बेटा। मतलब पता है क्या हो रहा है, एक तरह से तीन सौ रुपए में दो शर्ट मिल रहे बेटा आपको। तो देयर इज नथिंग फ्री, कुछ फ्री नहीं है, और कुछ फ्री नहीं तो वो सप्लाई तो है, सप्लाई है तो क्या लगेगा बेटा? GST. अब सुनो बेटा, अब वो कंपोजिट सप्लाई है कि मिक्स सप्लाई है, it depends on case to case. जैसे buy one shirt get one free shirt, तो दोनों शर्ट है बेटा, तो उसको कंपोजिट मानो कि मिक्स मानो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। रेट ऑफ टैक्स तो शर्ट का लगेगा बच्चा उसमें। पर यही टूथपेस्ट के साथ टूथब्रश फ्री बेटा, क्या आपके टूथपेस्ट में नमक से मतलब नहीं बेटा, साथ में ब्रश आया है बेटा? सर क्या आपने मान लो मैंने टूथपेस्ट के साथ में टूथब्रश फ्री दिया बेटा, होता ना कई बार बेटा, हाँ है ना भाई? सर आप मुझे बताओ sir, ordinary course of business में साथ में दोनों अलग अलग सप्लाई होते हैं बेटा? अरे हाँ है ना भाई, क्लियर। ये तो हमने क्या किया, एक जबरदस्ती कॉम्बो बनाया है बेटा कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए, इट्स अ मिक्स सप्लाई। और मिक्स सप्लाई होता है तो क्या लगता है बेटा? हाईएस्ट रेट बच्चा, हाँ है ना भाई? अरे क्लियर, इधर ध्यान बच्चों। पर अब आपने buy one get one free है, इस तरह के जो ऑफर होते हैं बेटा, इसके साथ ये फ्री, इसके साथ वो फ्री बेटा, तो ये या तो कंपोजिट होगा या मिक्स होगा, पर सप्लाई होगा, विदाउट कंसिडरेशन नहीं है बेटा, ये it is for a consideration supply होता है बेटा। बोलो यस सर, क्लियर, डन। आइए बच्चों, ये आपके स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चन खत्म होते हैं। अब sir past RTP, MTP and exam paper देखते हैं आपसे होते कि नहीं होते बच्चा। सर देखते बेटा आज तक जो आपने पढ़ा है सर आपको आता कि नहीं आता बच्चा। अगर आपके एग्जाम में अगर आपको डायरेक्ट उतार दिया जाए बेटा तो आप क्वेश्चन के आंसर कर पाते नहीं कर पाते। देखते हैं, आ देखे जरा किसमें कितना है दम। <clears throat> क्या आइए sir, examine whether the following activities would be treated as supply under GST law बेटा। ए होशियारी GST की बात करें बेटा, है ना, पढ़ो sir. Mister Sonu from Chandigarh sir purchase of water cooler from Malhotra brothers of Hoshiarpur for rupees 25,000 to donate it to a temple situated in Hoshiarpur बेटा। एक मिनट सर, इसने क्या परचेज किया बेटा? वाटर कूलर। क्या करेगा परचेज करके? डोनेट कर देगा। Clear. Mister Sonu directed Malhotra brothers to engrave the words on the water cooler donated by Mister Sonu from Chandigarh and dispatch the water cooler directly to the temple. आप मुझे बताओ सर क्या इसने जो डोनेशन दिया है क्या वो सप्लाई के स्कोप में आएगा क्या बच्चा? सर आप मुझे बताओ इसने परचेज ऑफ गुड्स पे क्या आईटीसी लिया है क्या बच्चा? पहले तो ये चेक करो बेटा। सर शेड्यूल 1 पैरा 1 क्या बोलता है बेटा? परमानेंट ट्रांसफर और disposal of the asset of the business. क्या बोला सर? परमानेंट ट्रांसफर और disposal of the asset of the business where ITC has been availed, तो वो सप्लाई के स्कोप में आता बच्चा? आवाज नहीं आ रही हुई। इसने आईटीसी लिया ही नहीं बेटा, डायरेक्टली कूलर वहां से परचेज कर डायरेक्ट वहां भेजवा दिया बच्चा। सेकंड थिंग, जब इसने डोनेट किया चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन को, क्या चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन ने सर वहां पे इसके बिजनेस को प्रमोट करने के लिए क्या बिजनेस का कोई मार्केटिंग किया क्या बेटा? नहीं। इसने वाटर कूलर पे क्या क्या लिखा है बेटा? Donated by mister Sonu from Chandigarh बेटा। तो ऐसा नॉर्मल कोर्स में होता है। तो केवल क्या है, just to show their gratitude बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर समझे? तो ऐसे केस में सप्लाई के स्कोप में नहीं आएगा। और वो चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन जो मंदिर है बेटा, वो मंदिर ने आपका कोई मार्केटिंग नहीं किया है, पुण्य का काम पुण्य के लिए किया है बेटा आपने, ये सप्लाई के स्कोप में नहीं आएगा। भारत माता की जय। हाँ है ना भाई, यस। अच्छा, मल्होत्रा ने क्या किया बेटा? मल्होत्रा ने क्या किया बेटा? वाटर कूलर बेचा है ना बेटा यार। तो मल्होत्रा ने बेचा है किसको? सोनू को, फॉर अ कंसिडरेशन। वो तो सप्लाई के स्कोप आएगा बेटा। पर सोनू को जब डोनेशन दिया किसको? टेम्पल को, वो सप्लाई के स्कोप में नहीं आएगा क्योंकि उसने कोई आईटीसी नहीं लिया था बेटा। सेकंड थिंग सर, मंदिर ने सर उसका कोई मार्केटिंग नहीं किया, इसलिए मंदिर ने भी कोई सप्लाई नहीं किया बेटा। हाँ है ना भाई, तो डोनेशन कंसिडरेशन नहीं है। कोई खास बात? चलिए, Vesco limited a registered person in Ahmedabad. एक काम करो ना, इसका लैंग्वेज पढ़ भी लो ना आंसर का बच्चा। चलिए पहले आंसर का लैंग्वेज पढ़िए बेटा। Donation received by a charitable organisation are treated as consideration only if there exist quid pro quo, मतलब there is an obligation on part of recipient of the donation और गिफ्ट टू डू एनीथिंग, तब जाके वो सप्लाई और सर्विस के स्कोप आता बच्चा। पर क्या आपका चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन क्या आपका मार्केटिंग करने के लिए ऑब्लाइज था बच्चा? नहीं। Sir, since the name of the donor mister Sonu is displayed in the temple is just an expression of the gratitude and the public recognition of this act of philanthropy बेटा। है ना, फिलेंथ्रोपी मतलब just to show the gratitude की अच्छा काम किया बेटा इन्होंने, है ना भाई। And is not aimed at advertising or promotion of his business. Hence, donation of water cooler by Mr. Sonu to temple is without quid pro quo बेटा, मतलब without consideration था, clear, and is thus not a supply under GST law बेटा।
However, supply of water cooler by Malhotra brothers to Sonu is supply as it is made for a consideration in the course or furtherance of his business. भाई मल्होत्रा ने तो बेचा ना यार, मल्होत्रा के सप्लाई के स्कोप में आएगा बच्चा। भारत माता की जय। कोई खास बात बच्चों? अच्छा, अब अगेन लैंग्वेज जरूरी नहीं कि यू क्यू आप लिख के बेटा एग्जाम में, कुछ याद नहीं करना बेटा आपको, क्लियर? आपको आंसर अपने लैंग्वेज में लिख के आना बच्चा, ठीक है। चलिए sir, second question, Vesco limited, a registered person in Ahmedabad Gujarat बेटा, having head office in Singapore, received management consultancy services free of cost from its head office बच्चा। ए भाई, हेड ऑफिस क्या है बेटा? सिंगापुर। सिंगापुर से गुजरात में आपने सर्विसेज इंपोर्ट करी for your business purpose, clear? और import of service without consideration supply के स्कोप में आता है if it is imported in the course of further business from your related person और his other establishment located outside India बेटा। हाँ है ना भाई? यस, आपका ही head office out of India है, तो दोनों क्या है बेटा, एक दूसरे की एस्टेब्लिशमेंट है बच्चा। हाँ है ना भाई? यस। तो ऐसे केस में इंपोर्ट ऑफ सर्विस के स्कोप में आ जाएगा, इंपोर्ट ऑफ सर्विस विदाउट कंसिडरेशन के स्कोप में आएगा, सप्लाई के स्कोप में आ जाएगा। और सर शेड्यूल 1 पैरा नंबर 4 के अकॉर्डिंग क्या हो गया बेटा, ये सप्लाई हो गया और GST लग जाएगा। बोलो यस सर। अब मुझे बताओ सर, देखिए नवंबर 23 बच्चा, हाँ है ना, एग्जाम क्वेश्चन बेटा आपका, क्लियर? कोई टफ है क्या बच्चा? नहीं, समझे मेरी बात सर? ध्यान देना बेटा, सर देखना ध्यान से, 18th होशियारी। और हाँ आप ध्यान देना बच्चों, जैसे अगर मान लो क्वेश्चन 2 मार्क का बेटा, ठीक है, तो आंसर भी आपको शॉर्ट में लिख करना बच्चा, क्लियर? समझे मेरी बात? आपको वहां पे वापस वो 3 पैराग्राफ आंसर लिखने की जरूरत नहीं बेटा, डायरेक्ट एक दो तीन लाइन में आप आंसर पूरा कर सकते हो बच्चा अपना। आइए बच्चों, लिस्ट एनी 5 एक्टिविटीज। देखिए सीए इंटरमीडिएट 5 मार्क मई 23 बच्चा, पढ़ो। लिस्ट एनी 5 एक्टिविटीज और transaction specified in schedule 3 of the CGST Act which shall be neither treated as supply of goods nor supply of services. Detailed explanation is not required बेटा। क्या करना है बेटा आपको? शेड्यूल 3 के कोई भी 5 ट्रांजैक्शन बेटा, याद है बेटा? एम्प्लॉय ने सर्विस दी फॉर हिज एम्प्लॉयर बेटा, इन द कोर्स ऑफ और in relation to his employment बेटा, हाँ है ना भाई? वो देश के नेता लोग याद आए बच्चा आपको? क्लियर? कोर्ट की सर्विस याद आई बच्चा आपको? सर सेल ऑफ लैंड और सेल ऑफ बिल्डिंग याद आया बेटा? क्लियर? सर फ्यूनरल सर्विसेज याद आई बच्चा आपको? अरे आवाज आ रही है? एंड एक्शनेबल क्लेम्स, हाँ है ना भाई, other than specified actionable claim बेटा। भारत माता की जय। अरे क्लियर सर? आइए, examine whether the following activities would amount to supply under GST law or not बेटा। ये सप्लाई होगा कि नहीं होगा? दो दो मार्क का क्वेश्चन बेटा ये। First, Glory Limited गोरी नहीं बेटा ना, Glory Limited is engaged in manufacturing and selling the cosmetic products. ठीक है सर। सेवा ट्रस्ट जो सेवा करता है बेटा, a charitable organisation, approached Glory Limited to provide financial assistance for its charitable activities. कुछ मदद करो हमारी साथ। Glory Limited donated a sum of rupees 2 lakh to Seva Trust with a condition that Seva Trust will place a hoarding at the entrance of the trust premises displaying pictures of the products sold by Glory Limited. बेटा सर कंडीशन क्या है, हम 2 लाख रुपए देंगे पर जहां पे एंट्री है वहां पे हमारा होर्डिंग लगाना पड़ेगा जिसपे हमारे ग्लोरी लिमिटेड के जो प्रोडक्ट्स है उसकी फोटोज आपको डिस्प्ले करनी पड़ेगी। मतलब क्या है बेटा, ये आवाज आ रही हो, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन क्या कर रहा है बेटा, ऑब्लिगेशन में है बेटा, क्लियर, कि उसको मार्केटिंग करना पड़ेगा तो जाके डोनेशन मिलेगा बेटा। तो भले ही नाम डोनेशन लिखा वो डोनेशन नहीं, वो क्या है बेटा, कंसिडरेशन है, और कंसिडरेशन है for any activity of marketing. तो ऐसे केस में ये क्या है बेटा, सप्लाई ऑफ सर्विस है, और supply of services by a person for a consideration in the course और furtherance of his business, supply के स्कोप में आता है। और क्या लग जाएगा बच्चे, GST. बोले सर कोई खास बात? देखिए सीए इंटरमीडिएट एग्जाम मई 22 दो, दो मार्क का क्वेश्चन बच्चा। आप मुझे बताओ जो आपने पढ़ा उसी में से आ रहा ना बेटा पॉइंट, तो एक एक पॉइंट क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते आंसर आ रहा नहीं आ रहा बच्चा, आप मुझे बताओ। Clear sir? Swami ji, mister Swami of Chennai is working as the manager with the ABC bank बेटा। He consulted Messrs Jacobs and Company of London and took its advice for buying a residential house in Mumbai and paid them consultancy fee of 200 UK pound for this import of service. बच्चा अपने घर के लिए उसने सर्विसेज इंपोर्ट करी है बेटा। सर फॉर अ कंसिडरेशन, याद आया क्या बच्चा आपको कुछ? सर क्या याद आया बेटा आपको? Import of services section number 7 subsection 1 clause number B, import of services for a consideration, supply होता है और सप्लाई है तो क्या लगेगा बच्चा? GST लगेगा बेटा। क्लियर सर? अब भले वो पर्सनल यूज के लिए हो या बिजनेस यूज के लिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Import of service for a consideration याद है बेटा? नेटफ्लिक्स डॉट कॉम बेटा आपने वीडियो सब्सक्राइब किया था, याद है बच्चा आपको? आउट ऑफ इंडिया की वेबसाइट से बेटा, या फिर वीडियो नहीं घर के लिए कोई सर्विस ली बच्चा आपने। क्लियर? एक ही बात है बेटा, हाँ है ना भाई? यस। आइए बच्चों, sir explain, explain the composite supply and mix supply बेटा। If a trader launches a package sales for marriage, किसी की शादी थी बेटा, उसके लिए पैकेज सेल किया बेटा, क्या? डबल बेड, सर फिर फ्रिज बेटा, फिर वॉशिंग मशीन बेटा, कपड़े गंदे होते हैं ना बेटा, क्लियर। फिर wooden wardrobe at a single rate. एक मिनट, एक, एक जल्दी मत करना, जल्दी मत करना बेटा। ही इज इश्यूइंग, क्या बोला? दहेज, क्या बोला? दहेज, दौरी नहीं, नहीं बेटा, वो तो हस्बैंड वाइफ खुद जाके लेके आते बेटा, उनको भी तो चाहिए होता बेटा। सर ही इज इश्यूइंग, क्या सोच रहा तू बेटा? ये बोलने के लिए बोला, सोचने के लिए बोला बेटा मैंने, ठीक है ना? तेरी जो स्माइल है ना बेटा, वो बता रही तू क्या सोच रहा है बेटा। सर ध्यान दो बेटा, he is issuing the invoice showing value of each good separately. O O O O O, invoice issue कर रहा है showing the value of each good separately, whether this is a case of mix supply और कंपोजिट सप्लाई। एक्सप्लेन करिए बेटा आप। पहली बात तो ये कंपोजिट क्या होता है, मिक्स क्या होता है बच्चा? कंपोजिट सप्लाई मतलब any supply of more than one goods और सर्विस और बोथ, जहां पर such supplies are made in the ordinary course of business in conjunction with each other, in the ordinary course of business बच्चा, क्लियर? उसको बोलते हैं कंपोजिट सप्लाई। पर यहां पर this is not the case of composite supply बेटा, हाँ है ना भाई? सर सुनना, at the same time whenever more than one supplies are made together in conjunction with each other, but वो कंपोजिट सप्लाई नहीं है, पर वहां पे सिंगल प्राइस अगर चार्ज किया तो वो क्या है बेटा? मिक्स सप्लाई। पर यहां पे क्या किया बेटा इसने? सर इनवॉइस इशू किया है with showing price of each goods separately, है ना भाई? इसलिए मिक्स सप्लाई भी नहीं है। यहाँ पे respective value, respective goods, respective tax, respective tax लगेगा बच्चा। भारत माता की जय। अच्छा, अभी क्या क्वेश्चन ड्राफ्ट करने में थोड़ी गलती हुई बेटा इंस्टीट्यूट से बेटा। ये इन्होंने लिखा ना एट अ सिंगल रेट बेटा, इसका क्या सेंस है बेटा? नॉनसेंस। तो यहां पे क्या बच्चे कंफ्यूज भी हुए बेटा एग्जाम में, इधर ध्यान। तो जब बच्चे कंफ्यूज हुए तो बच्चों ने अजम्पशन लिखा कि सिंगल रेट का मतलब क्या है साहब, हम तो ये मान रहे कि आपने बिल में सबकी प्राइस अलग लिखी, पर फिर आपने क्या किया, सिंगल रेट चार्ज किया कस्टमर से। क्लियर सर? तो ऐसे केस में हम इसको मिक्स सप्लाई मान लेंगे, और मिक्स सप्लाई है तो हाईएस्ट रेट लगा देंगे बेटा। तो ये आंसर भी इंस्टीट्यूट ने सही किया बेटा, क्लियर। और अगर आप ये लिख क्या है कि मिक्स सप्लाई नहीं है, ये सिंगल रेट तो ठीक है सर, आपने बिल के अंदर सबकी प्राइस अलग अलग लिखी तो वो कंपोजिट और मिक्स, वो मिक्स सप्लाई नहीं है। मिक्स सप्लाई नहीं तो respective goods, respective value, respective tax की रेट और वही लगेगा बच्चा, हाँ है ना भाई? तो भी आंसर सही किया। या देखिए इंस्टीट्यूट ने नोट भी लिखा बेटा कि सिंगल रेट जो हमने दिया है ये हमसे गलती होगी साहब, और अगर आपने सिंगल रेट को सिंगल प्राइस मान लिया है और उसके अकॉर्डिंग हमने मिक्स सप्लाई लिख के आंसर लिखा तो भी हम सही करेंगे बेटा आंसर, हाँ है ना भाई? क्लियर? ठीक है, एक बार गलती होगी, बार बार नहीं होगी बेटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, माफ कर देना बेटा इनको, ठीक है। चलिए माफी के लायक आप भी नहीं बेटा। With reference to the provisions of the CGST Act, discuss in brief whether import of services is to be considered as supply and when it is not to be considered as supply. एक मिनट, ए भाई, इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज कब तो इसको सप्लाई मानते और कब इसको सप्लाई नहीं मानते, बताओ। Import service for a consideration, भले बिजनेस लिए हो या ना हो, वो हमेशा सप्लाई मानते हैं। But whenever services are imported without consideration, उसको सप्लाई तभी मानते हैं जब दो कंडीशन पूरी बेटा। First, it should be from your related person और your other establishment located outside India बेटा। और second sir, it is, it should be in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, तो सप्लाई होगा वरना सप्लाई नहीं होगा। कोई खास बात बच्चों, हमने चार्ट बना के भी पढ़ा था बेटा, याद आया बेटा आपको पॉइंट? यस। देखिए सर, सर कितने इजी क्वेश्चन बन रहे बेटा एग्जाम में। पता है इजी क्यों लग रहा है बेटा? क्योंकि आपको आता है। क्लियर? देखो मैंने पढ़ाया नहीं पढ़ाया वो फर्क नहीं पड़ रहा बेटा, पॉइंट क्या है, आपको आता है क्योंकि आपने पढ़ा है बेटा। मैंने तो पढ़ा है, ठीक है सर, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आपने पढ़ा है। हाँ है ना भाई, क्लियर सर? इसलिए मैं कहता हूं क्या, आपके एंड पे कंप्लीट होना चाहिए बच्चों। आप देख लीजिए हर एक क्वेश्चन आपको आता है बेटा, हर एक क्वेश्चन, इनफैक्ट सोचना भी नहीं पड़ रहा है बेटा आपको। हाँ है ना भाई, क्लियर? आइए बच्चों, explain the services, explain the services provided by way of tolerating non-performance of a contract and its chargeability under the provisions of CGST. इसको रखिए पेंडिंग। क्या रखेंगे बेटा आप? पेंडिंग। ये मैंने नहीं पढ़ा है बेटा, पता है मैंने आपको बोला था एक सर्कुलर आएगा जो चैप्टर नंबर 9 के एंड में मैं बताऊंगा आपको बेटा, वो नॉन कॉम्पीट एग्रीमेंट के टाइम मैंने बोला था बेटा आपको, ठीक है, उसके बेस पे ये आंसर है बच्चा, ठीक है। अभी आप क्या रखेंगे बच्चा इसको? पेंडिंग। पी मतलब पेंडिंग, मतलब आपको भी नहीं करना बेटा, होमवर्क नहीं है बेटा ये, ठीक है। चलिए question number 23, state with the state whether the following supplies would be treated as supply of goods or supply of services as per schedule number 2. Works contract क्या बताओ मुझे? अरे works contract, supply of service, sale of personal car to dealer बेटा, पर्सनल कार, आवाज नहीं आ रही ओए। देख बेटा, देखो sale of personal car to dealer वो तो सप्लाई ऑफ गुड्स हो गया है बच्चा, पर सुनो ये क्या है बेटा, शेड्यूल 2 बेटा। शेड्यूल 2 में वही ट्रांजेक्शन आते हैं जो क्या होता है बेटा, सप्लाई। अब पर्सनल कार अगर बेच रहे हो बेटा आप, तो सप्लाई नहीं होता बेटा वो तो। यह है घर की पुरानी ज्वेलरी बेच दी बेटा आपने, घर की पुरानी कार बेची, वो सप्लाई ही नहीं होता। जब सप्लाई नहीं तो सप्लाई गुड्स की बात तो आते ही नहीं। तो आप चाहे तो एक बार आंसर ऐसे लिख दीजिए क्या, एज पर शेड्यूल 2 ये सप्लाई ऑफ गुड्स होगा बेटा। पर since this is a personal car sold by a person, अब कस्टमर भले डीलर हो या कोई भी बेटा, उससे फर्क नहीं पड़ता बेटा, जिसने सप्लाई किया उसने क्या बेचा बेटा, अपनी पर्सनल कार, तो इसलिए वो सप्लाई ही नहीं है, और सप्लाई ही नहीं है तो इस केस में जीएसटी नहीं लगेगा। बोलो यस सर, अरे पक्का यस। आइए बच्चों, अरे कुछ समझ में आ रहा है कि जा रहा है बेटा? आ रहा है बेटा? Clear sir? Explain the meaning of supply as per provisions of section number 7(1 of the CGST Act बेटा। सर सप्लाई का मीनिंग बताइए सेक्शन वन सेवन वन के हिसाब से। तो क्या करेंगे बेटा? Seven one A, double A, B और सी लेके आएंगे। कोई खास बात बच्चों? ठीक। एक्चुअली क्या 2018 में जब क्वेश्चन बना था बेटा, 2018 मई 18, नवंबर 18 बेटा, तब क्या इंस्टीट्यूट पर ज्यादा क्वेश्चन थे नहीं बेटा। उस टाइम जीएसटी नया नया था बेटा, तो डायरेक्ट इन्होंने definition, definition based, direct provision based question पूछे थे उस टाइम बेटा। अभी सर केस बेस्ड क्वेश्चन बनते बेटा। हाँ है ना भाई? पर हाँ हमको तो सब कुछ आता है, जो पूछना है पूछ लो। सर यहां पे लिखिए होमवर्क। अच्छा सुनो रे, पढ़ा दिया है पता है, इसलिए लिखवाया होमवर्क बेटा। क्यों? क्योंकि वो रमन वाला याद है, रमन, वो उसने अपनी लीगल सर्विस ली थी बेटा आउट ऑफ इंडिया से, याद आएगा बच्चा? वही है क्वेश्चन बेटा। ये एक्चुअली तीसरी बार आ रहा है क्वेश्चन बेटा, नाम चेंज हो गया बच्चा, ठीक है। पर हाँ व्हाट आई वांट, ये होमवर्क है, राइटिंग में लिख के आएंगे बेटा इसका आंसर, ठीक है बच्चों। सुनो सर इधर ध्यान, आपको मैं कुछ क्वेश्चन और लिखूंगा बेटा, या समझ में आ रहा है बेटा सब कुछ आ रहा ना बेटा? क्लियर? और भी कोई क्वेश्चन अच्छा लगेगा तो हम लिख देंगे बेटा। पर हाँ सर आपको पैटर्न समझ में आ रहा नहीं पड़ेगा बच्चा, आवाज आ रही हो? क्लियर सर? ध्यान देना बेटा। एक काम और करिएगा बेटा आप लोग, एक काम और करना बेटा आप लोग। वैसे मैंने इस चैप्टर के जितने भी पॉइंट थे बेटा वो यहां लिखे थे बेटा आपके लिए, और क्लासरूम नोट्स मैंने आपको शेयर भी कर दिया बेटा, ठीक है। उसको हमने नोट भी किया होगा अपनी बुक में बच्चा। एक काम और करना बेटा मेरे लिए, जो टॉपिक मैंने आपको आज पढ़ाया, सर्कुलर मैंने आज पढ़ाया बेटा, वो तो आप रिवाइज करना बुक से बेटा। मैं ये मान रहा हूं कि आपने मेन बुक जो हमने दी मैंने आपको जीएसटी पार्ट, उससे पूरा चैप्टर पढ़ लिया बेटा एक बार। एक काम करना बेटा, आज ये क्वेश्चनर के क्वेश्चन तो आपको करने ही करने बेटा। होमवर्क जो मैंने दिया है बहुत कम होमवर्क है बेटा, टाइम नहीं लगता बेटा इसके अंदर। इनफैक्ट जहां ब्रेक जब होगा ना बेटा आपका, तभी वो हो जाएंगे बेटा देखना क्वेश्चन। पर मैंने आपको समरी बुक भी दिया बेटा, एक दिया है कि रिबूट बेटा समरी बुक। आज एक रिक्वेस्ट मेरी करोगे बेटा आप लोग, उस समरी बुक से और एक मैंने राम एक्सप्रेस चार्ट बुक दिया बेटा मैंने, एक बार इस चैप्टर को देखना बेटा और देखना मजा आया कि नहीं आया आपको सर। क्लियर? समझे मेरी बात? तो आपकी नोट्स लिखने की हेडेक, एग्जाम पे टाइम पे रिवीजन करने की हेडेक, सब कुछ खत्म नहीं होगी तो मेरी गारंटी सर आपसे। अरे क्लियर? समझे मेरी बात? आज मेरा ये बात मानोगे बेटा आप लोग, कसम है आपको उसकी बेटा, ध्यान रखना। क्लियर? आज आपको क्या करना बेटा, समरी बुक का ये वाला चैप्टर एंड चार्ट बुक से ये वाला चैप्टर आज एक बार रीड करना है बेटा केवल। क्लियर सर? मजा नहीं आ जाएगा, गारंटी मेरी आपसे बेटा। हाँ है ना भाई? और वीडियो क्लास में जो है बेटा उनको मैं इसका, इस चैप्टर का पीडीएफ, अगर मान लो बुक डिलीवर नहीं हुई आपको अब तक, तो मैं इसका पीडीएफ भी आपको शेयर कर दूंगा बच्चा। हाँ है ना? चार्ट का पीडीएफ नहीं होता क्योंकि चार्ट तो कोरल में बनता है, मैं समरी बुक का पीडीएफ जरूर शेयर कर दूंगा बेटा आपको। ओके? पर प्लीज बच्चों आप सबको आज पढ़ना मेरी वजह से बच्चा, बस मेरी बात मानना बेटा आप, ठीक है सर? कल मजा आएगा, आपकी आंखों में चमक होगी सर कि मजा आ गया जीवन के अंदर आपको। क्लियर सर? देखना ध्यान से।
26, हाँ बेटा, examine the implication of GST on supply of food and बेवड़ा beverages at cinema hall. Sir RTP May 24 बेटा, आप मुझे बताओ सिनेमा हॉल में अगर फूड एंड बेवरेजेस सप्लाई की है, याद आया क्या भाई, मैंने पढ़ाया था आपको सर्कुलर, डायरेक्ट क्वेश्चन बेटा, देख लो आप। क्लियर? अगर आपने वहां पर सप्लाई किया तो रेस्टोरेंट के स्कोप में आएगा, पर अगर आपने कॉम्बो बना के बेचा है तो मिक्स तो वो कंपोजिट सप्लाई में आएगा, और कंपोजिट तो प्रिंसिपल एलिमेंट क्या है, एग्जीबिशन ऑफ मूवी, उसमें क्लासीफाई करेंगे बेटा। हाँ है ना भाई, यस नो यस। अच्छा अब सर सिनेमा वाला जो होता है ना बेटा, या तो वो खुद कैंटीन चलाए या हो सकता है वो आउटसोर्स कर दे बेटा किसी को, हाँ है ना, कैंटीन चलाने के लिए बच्चा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्लियर? देखिए, eating joint is a wide term which include refreshment और ईटिंग स्टॉल्स, कियोस्क और काउंटर्स और रेस्टोरेंट एट सिनेमा आल्सो बेटा। हाँ है ना भाई, नीचे रोड पर, नीचे रोड पर लॉरी है, उस पर आपने कुछ खाया है तो वो भी क्या है, रेस्टोरेंट के स्कोप में आता है बच्चा। Clear? Sir cinema operator may run this refreshment और ईटिंग स्टॉल्स और कियोस्क और काउंटर्स और रेस्टोरेंट देमसेल्व्स, या फिर they may give it on contract to a third party, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। The customer may avail, may like to avail the services supplied by these refreshment और स्नैक काउंटर्स और choose not to avail this service बेटा। अब हो सकता है बेटा पॉपकॉर्न खाने नहीं बेटा, तो मत लो बेटा, हमारे क्या है बेटा, पैसे मत देना। क्लियर? समझे? Further the cinema operator can also install vending machines और supply any other recreational activities such as through coin operated machine etcetera which a customer may और मे नॉट अवेल बेटा। होता है ना वेंडिंग मशीन बेटा, वहां वेंडिंग मशीन लगा दी, कॉफी वाली मशीन लगा दी बेटा, कॉइन डालो और सर कॉफी फिल करो अपनी बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर? ऐसा भी हो सकता है बच्चा। Clear? Sir it is hereby clarified that by circular number दिए, सर्कुलर नंबर याद करने की जरूरत नहीं बच्चा। क्लियर? जो मैंने आपको बुक में पढ़ा है वही यहाँ लिखा है बच्चा। हाँ है ना भाई, कोई खास बात बच्चों? चलिए सर, हैप्पी कंस्ट्रक्शन बच्चा, सर आरटीपी में 24 बच्चा। Sir happy construction limited, a registered builder under GST in Bengaluru, Karnataka has got permission to build 5 floors from the municipal projects for one of its project at Suraj Nagar beta. Aditya Construction, a neighboring housing project, approached Mr. Happy Construction Limited to discuss regarding blockage of sunlight issue arising out of construction of 5 floor beta. Answer आप देंगे बेटा, चलेगा sir? And ask it to build only 3 floors. <clears throat> सर इसको रखो आप एक काम, वैसे तो पेंडिंग बेटा, ठीक है, वो सर्कुलर में पढ़ाऊंगा ना, वही वाला सर्कुलर चैप्टर 9 के एंड में बेटा वहां पे आएगा, पर मैं बताता हूं, मैंने पढ़ा रखा है आपको बेटा, इधर ध्यान, एग्जाम्पल चेंज है बस, मैंने पढ़ा रखा है बेटा आपको। सर एक बार पढ़ना, क्या हुआ बेटा कि हैप्पी कंस्ट्रक्शन को 5 फ्लोर की बिल्डिंग बनाने का परमिशन मिल गया बेटा गवर्नमेंट से। ये बिल्डिंग बनाना था, पास की सोसाइटी वालों ने अप्रोच किया इनसे बेटा कि भाई साहब अगर आप 5 फ्लोर बना दोगे ना तो सनलाइट जो होती है ना, धूप बेटा, वो हमारी रुक जाएगी सर, और हमको छाया में जीना पड़ेगा बेटा, हाँ है ना, क्लियर। तो उसने बोला हम क्या करें, बिल्डिंग नहीं बनाए? तो उसने बोला नहीं आप बिल्डिंग तो बनाओ, पर आज बोला इसको क्या, टू बिल्ड ओनली 3 फ्लोर्स, 5 के केवल 3 बना तो बाकी पैसे क्या तेरे, क्लियर, सोसाइटी वाले देंगे? बोला हाँ, clear. For which rupees 20 lakh was offered as compensation बेटा, बिल्डर को 20 लाख रुपए दिए कि बाकी की 2 फ्लोर मत बनाना साहब तू। आगे बढ़ो, Happy Construction Limited agreed to the offer. It may be noted that Aditya Construction is not ready to pay any further amount to Happy Construction Limited in addition to the amount already agreed बेटा। सर 20 लाख रुपए बेटा, आवाज नहीं आ रही हुई, और इसने एग्री कर लिया है, भारत माता की जय। आप मुझे बताओ बेटा, सर कुछ नहीं करने के पैसे मिल रहे बेटा आपको, अरे हाँ है ना भाई, क्लियर। बताओ सप्लाई और सर्विस के स्कोप में आएगा कि नहीं आएगा बच्चा? क्लियर, सप्लाई और सर्विस के स्कोप में आएगा, GST लगेगा, और इसमें रेट ऑफ GST देगा क्या, सी GST और एस जीएसटी 99% बेटा। भारत माता की जय। Sir sir then 20 lakh rupee will be treated as, अब सर 20 लाख के अलावा सुना आगे क्या लिखा बेटा इसने, वैसे वैल्यूएशन में आएगा बेटा, पर यहाँ पे क्वेश्चन दिया इसलिए मैं बताता हूँ बच्चा। जैसे मैंने आपसे फीस लिया 5000 रुपये बेटा फॉर GST बेटा, मान लो, अब 5000 के अलावा हमने कुछ नहीं लिया बेटा आपसे, तो 5000 क्या मानेंगे बेटा, इंक्लूसिव ऑफ GST, हाँ है ना। तो यहाँ पे क्या बोला बेटा, 20 लाख रुपए दिए बेटा, और 20 लाख के अलावा कुछ और नहीं दिया बेटा, एनी फर्दर अमाउंट नहीं दिया बेटा, मतलब क्या बेटा, 20 लाख को क्या मानेंगे बेटा, इंक्लूसिव GST, ऐसा हम वैल्यूएशन पढ़ेंगे बेटा, ठीक है। तो इसने क्या किया बेटा, 20 लाख अगर वैल्यू ऑफ सप्लाई है इंक्लूडिंग GST, और GST की रेट कितनी बेटा, नाइन नाइन एटीन परसेंट है बेटा, अरे हाँ है ना भाई, तो सर इंटू 9% करेंगे तो सी GST आ जाएगा, इंटू 9% करेंगे तो एस GST आ जाएगा बच्चा, हाँ है ना भाई, कोई खास बात, पक्का डन। और ध्यान देना हमेशा टैक्स के अमाउंट को राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट मल्टीपल ऑफ, मल्टीपल ऑफ रुपी में बेटा, 10 रुपी नहीं बेटा, रुपी में आपको राउंड ऑफ करना है बच्चा, हाँ है ना भाई। जैसे फॉर एग्जाम्पल 152542.40 था बेटा, कितना आएगा बेटा, 42 आएगा बेटा, क्लियर। चलिए 41.60 था तो 42, चलिए 41.50 था तो 42, हाँ है ना भाई, यस। 50 तो नेक्स्ट वाला बेटा, ओके। चलिए सर कोई खास बात बच्चे हो, चलिए सर टेम्पल, सर इधर ध्यान, चलो एक काम करो, एक काम करो, इसको लिखो, इसको लिखो होमवर्क बेटा, लिखो होमवर्क। क्लियर? नहीं, बहुत दिनों का होमवर्क नहीं मिला बेटा आपको, अब मिलेगा बेटा आपको। क्लियर? अच्छा वो बहुत इजी है, वो याद आएगा डोनेशन बेटा, किसी मंदिर में डोनेशन दिया, उसने लिखा थैंक यू सो मच, तो क्या वो सप्लाई के इसको में आएगा क्या बेटा? नहीं। क्लियर? चलिए एक और होमवर्क दे दो बेटा मैं आपको, एक और, एक और, एक और बेटा। अच्छा बचे क्या दो या तीन क्वेश्चन बचे बेटा आपने? क्लियर? चलिए सर एक बार, एक बार ये देखो बेटा, एक बार ये देखो बेटा, अरे दारू पे जीएसटी लगता है क्या बेटा? वही लिखा बेटा यहाँ पे। Sir explain the liability of GST on otherwise on petroleum crude, diesel, petrol, aviation turbine fuel और नेचुरल गैस बेटा। क्या इन पे जीएसटी लगता है बेटा? नहीं सर, इस पे अभी भी पुराने टैक्स क्या central excise duty and VAT या सीएसटी लगता है बेटा। हाँ है ना भाई, इसको अब तक जीएसटी मर्ज नहीं किया है। Sir section number 9 sub section 2, section number 9 sub section 2 बोलता है जीएसटी लगेगा but from a date to be notified by government on the recommendation of the GST council. हाँ है ना भाई, पर अब तक नोटिफाई नहीं हुआ, इसलिए नॉन टैक्सेबल सप्लाई पे जीएसटी नहीं लगता। क्लियर? और इस पे अभी भी सीएसटी या वेट और एक्साइज लगता है मैन्युफैक्चर पे बच्चा। हाँ है ना भाई, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगता है मैन्युफैक्चर पे बेटा, और वेट और सीएसटी लगता है कब? सेल पे बेटा। क्लियर? ठीक सर। सर हाँ सर, कल, कल मैंने आपको एक सर्कुलर पढ़ा था बेटा कि होल्डिंग कंपनी के पास में सब्सिडरी कंपनी के शेयर्स है बेटा। क्या केवल holding of the shares by holding company of the subsidiary company, क्या वो सप्लाई होता है क्या बेटा यार? ये क्लियर नहीं। Securities are neither goods nor services. और केवल शेयर लेना, शेयर परचेज करना, शेयर होल्ड करना is not supply at all. हाँ, होल्डिंग कंपनी ने कोई गुड्स या सर्विस बेचा होता किसको? सब्सिडरी को, या सब्सिडरी ने कोई गुड्स या सर्विस बेचा होता किसको? होल्डिंग को, तो सप्लाई किसको में जरूर आता बच्चा। पर केवल शेयर होल्ड करना is not supply at all बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर? एंड सर इसको लिखिए क्या होमवर्क, मैं कल होमवर्क चेक करूंगा बेटा सबके। क्लियर? ध्यान देना बच्चा, I need the answers in writing. Clear? और ध्यान देना बेटा, जब से मैंने जीएसटी शुरू किया है तब से मैंने एक भी दिन होमवर्क आपको नहीं दिया बेटा। क्लियर? और ये जो होमवर्क दिया ना बेटा, ये आप देखना 10 मिनट के अंदर खत्म होगा बेटा आपका ये। क्लियर? 10 मिनट में नहीं भी हो तो भी कोई बात नहीं, 1 घंटा लगेगा बेटा, पर लगेगा। क्लियर? एंड हाँ, एक मेरी रिक्वेस्ट है बच्चों, एक मेरी रिक्वेस्ट बच्चा, देखो अभी तक 11 भी नहीं बचे बेटा, 2 मिनट सुनो, मैंने आपको 1 मिनट, आज देखा जाए तो मेन बुक से पढ़ने के लिए आपके केवल वो 4-5 सर्कुलर थे बेटा, जिसको भी मैंने आपको रिवाइज करा दिया बेटा, और वो क्वेश्चन के फॉर्म में भी आ गए बेटा आपके। इधर नजर, सर ध्यान देना बेटा, आज कोई देखा जाए तो नया टॉपिक आपने नहीं पढ़ा बेटा, क्लियर? इसलिए आपके लिए पढ़ने का बर्डन कुछ भी नहीं बचा आपके पास, ठीक है। अच्छा, ये एमसीक्यूज भी मैं कल डिस्कस कर लूंगा आपसे बेटा, केवल पांच मिनट के चल छोड़ना है, क्लियर? ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी मैं आपसे कल डिस्कस करूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर मेरा रिक्वेस्ट क्या है बच्चों आपसे, जो मैंने होमवर्क दिया है वो क्वेश्चन आपको लिख के आना है बेटा। कारण क्या है, उनमें एक भी नया पॉइंट नया नहीं मिलेगा आपको बेटा, पर आपकी लिखने की थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा बच्चा किस तरह से आंसर लिखना है बेटा आपको, ठीक है। और सेकंड रिक्वेस्ट मैंने जो आपसे करी थी बेटा कि समरी बुक और चार्ट बुक से एक बार आपको रिवाइज करना है, ये मेरा पर्सनल रिक्वेस्ट आप सबसे बच्चों, क्लियर सर? नहीं तो दोस्ती खत्म बेटा, आप निकल से जाने का बेटा, अगर रिवाइज नहीं किया तो दोस्ती खत्म बच्चा, कितना भी होमवर्क मिल जाए लोगों के अंदर, आई डोंट केयर बेटा, पर आपको आज ये करना है बेटा, ठीक है। Thank you so much, have a good day. माहौल जबरदस्त शानदार, अच्छे से पढ़ाई करिए, खुश होकर पढ़ाई करिए, विच इज मोर इंपॉर्टेंट। और मैं आज के जो नोट्स थे, क्लासरूम नोट्स जो कल तक के मैंने लिखे थे बेटा, वो मैं आपको ग्रुप में शेयर कर रहा हूं। और जो वीडियो क्लास में बेटा, उनके लिए भी क्वेश्चनर का भी ये वाला चैप्टर मैं आपको ग्रुप में पीडीएफ थोड़ी देर बाद शेयर करूंगा बेटा मैं आपको, ओके, टेलीग्राम ग्रुप में। ऑल द बेस्ट गाइस, माहौल जबरदस्त शानदार। और जो Google Drive pendrive में है उनके लिए चैप्टर मैं ड्राइव पे अपलोड कर दूंगा बेटा। भारत माता की जय, ऑल द बेस्ट, पढ़िए अच्छे से, बाय बाय, टेक केयर, बाय बोलो बच्चों सर, बाय बाय बेटा। आई होप समझ में आया बेटा आपको, आई होप सारे क्वेश्चन भी आपको मजा आया बेटा आपको, ओके डन, थैंक यू।